आज मैं बनाऊंगी दूदी कस्टर्ड दूदी कस्टर्ड बनाने के लिए कड़ाय में एक चमश गी लिया है गी गरम होते ही उसमें आदा कप किसा हुवा लवगी को डाल देंगे और थोड़ा से के दो से तीन मिनिट तक ड़के पकने देंगे दूदी कस्टर्ड बनाने में सिर्फ दस से पंद्रा मिनिट लगता है अब लौकी पक गई है इसमें आदा लिटर दूद डालके मिक्स करके अच्छे से उबाल देंगे अब दूद उबल रहा है तब तक हम आदे कप दूद में दो चमच वैनिला कस्टर पाउडर को गोल देंगे और दो चमच दूद में केसर वो भी गोल देंगे अब दूद उबल चुका है इसमें हम गोला हुआ कस्टर और आदा कप शकर को एड़ करके मिक्स कर देंगे अब इसमें केसर बन फूद चमच एलाइची पाउडर वन फूद चमच से भी कम जाइफल पाउडर को एड़ कर देंगे अब इसे पाच से साथ मिनिट तक उबलने देंगे अब दूदी कस्टर रेड़ी है इससे हम सव कर देंगे आदे लिटर दूद से चार कप दूदी कस्टर बनता है इसे गरम भी खा सकते है और फ्रीज में ठंडा करके भी खा सकते है इस पे थोड़ा बदाम डाल देंगे प्लिस लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेस बेल आइकन थैंक यू सो मच फर वाचिंग चिए यजा रचिंग और बनता है